26 अप्रैल को सीमांचल के कटिहार में वोटिंग है, मुस्लिम बहुल ये इलाका है। यहाँ पर NDA का सीधा मुकाबला महागठबंधन से है। यहाँ पर NDA के प्रत्याशी हैं जदयू के दुलाल चंद गोस्वामी, जो मौजूदा सांसद भी हैं। वहीं महागठबंधन से प्रत्याशी हैं कांग्रेस के तारिक अनवर, जो पाँच बार यहाँ से सांसद रहे हैं। हमारे साथ दुलाल चंद गोस्वामी मौजूद हैं। दुलाल जी, इम्तिहान की घड़ी नज़दीक आ रही है, कितनी तैयारी है और ये बताइए जनता आपको क्यों वोट दे?
देखिए, सबसे पहले तो ये बता रहे हैं आपको कि 2019 में भी चुनाव लड़े थे, सीन यही था और उस समय भी कटिहार के मतदाताओं ने NDA को पसंद किया और हम लोग जो है कटिहार लोकसभा सीट उस समय भी जीते थे। और अब जो 2024 का चुनाव है, ये इस चुनाव में हम लोगों ने जो कटिहार में विकास का कार्य किया है, फोर लेन बना है, गंगा नदी में ब्रिज बन रहा है, जो कटिहार का तीव्र परिचित मांग था। कटिहार शहर से पांच तरफ रेल लाइन जाती है, हर ट्रैक में रेलवे आरओबी बन रहा है। गौशाला का चिर परिचित मांग जो लोगों का था वो पूरा हुआ है। और कटिहार जिला के विभिन्न प्रखंडों में केवल इस साल प्रधानमंत्री फेज थ्री में 117 ब्रिज जो उन्नीस सौ सतासी में टूटा था, ऐसे मदन शाही ब्रिज में भी काम चल रहा है। 40 सड़कों का काम हो रहा है। तो विकास का काम भी तेज़ी से कटिहार में हो रहा है, कटिहार आगे बढ़ रहा है। तो एक तरफ विकास का कार्य है, दूसरे तरफ आदरणीय प्रधानमंत्री जी के प्रति भी लोगों के मन में बहुत ही उत्साह है। खास करके जो गरीब मतदाता है, जो अनाज योजनाओं से आच्छादित हुआ है, किसान सम्मान निधि है, आयुष्मान योजना है, उज्ज्वला योजना है, ये सब योजनाओं के प्रति ग्रामीण क्षेत्र में लोगों के मन में प्रधानमंत्री जी के प्रति जो है बहुत ही सकारात्मक सोच है। और लोग स्वयं बोलते हैं कि अब की बार जो है हम लोग मोदी जी को वोट करेंगे, पुनः मोदी जी को प्रधानमंत्री बनाना है। तो देश में के साथ साथ कटिहार में भी बड़ा ही पॉजिटिव माहौल है। और हम तो पूरा जिला घूमे, आज भी कई जगह से घूम करके अभी डेरा में आए हैं जब आप मेरा इंटरव्यू कर रहे हैं। तो लोगों में अच्छी सोच है और पिछले बार से अधिक मतों के अंतर से जीतेंगे, क्योंकि देश में भी काम हो रहा है, कटिहार में भी काम हो रहा है।
आप कह रहे हैं कि मोदी जी ने काफ़ी काम किया, उसका लाभ आपको मिलेगा, आपने भी काफ़ी काम किया बतौर सांसद। तारिक अनवर यहाँ पे प्रत्याशी हैं, पांच बार यहाँ से सांसद रहे, चुनौती मानते हैं?
तारिक साहब तो 2019 में भी लड़े थे, तो तारिक साहब अपना काम कर रहे हैं, चुनाव लड़ रहे हैं। लेकिन एक बात तो ज़रूर है कि कटिहार में एक आवाज़ है खास करके उनके दल में और राजनीतिक लोगों में, कि इंडिया गठबंधन युवाओं को तरजीह नहीं दे रहा है और युवाओं के प्रति उन लोगों का कोई विश्वास नहीं है। इससे युवा भी नाराज़ है और युवाओं का ये सोच है कि हम लोग इतना मेहनत करते हैं, इतना परिश्रम करते हैं, जो भी दल में, जिस दल में है, लेकिन यहाँ कोई संभावना नहीं है, तो उसे चलते नाराज़ है। तो वो लोग का भी झुकाव जो है ना हम लोग की तरफ है।
अब विपक्ष ये कह रहा है इंडिया गठबंधन की मुद्दों पर चुनाव होना चाहिए, लेकिन PM मोदी जो है भटक रहे हैं मुद्दों से, दूसरे चीज़ों को बोल रहे हैं, दूसरे चीज़ों के बारे में बात को उठा रहे हैं। जैसे PM ने राजस्थान में एक जनसभा को संबोधित करते हुए कहा कि अगर कांग्रेस सत्ता में आई तो जो घुसपैठिए हैं, जिनके अधिक बच्चे हैं, देश की संपत्ति उनके बीच में बांट सकती है। सो मनमोहन सिंह की जब सरकार थी तो उस समय ये भी कहा गया था कि देश की जो संपत्ति है उस पर पहला अधिकार मुसलमानों का है। सो इनका घोषणा पत्र भी यही कहता है कि हम लोग माताओं बहनों के सोने जो हैं उसके बारे में जानकारी लेंगे, फिर उसको बांट सकते हैं। मोदी उन्होंने अपने भाषण में ये भी कहा कि ये अर्बन नक्सल वाली सोच है, ये लोग आपके मंगलसूत्र तक को भी नहीं छोड़ेंगे। उधर वहीं सैम पिट्रोडा हैं, ओवरसीज कांग्रेस के अध्यक्ष हैं, वो कह रहे हैं कि अमेरिका में ऐसा कानून है कि अगर किसी व्यक्ति की मौत होती है तो उसका आधा संपत्ति जो है सरकार ले लेती है, जिसका इस्तेमाल जो है जनता के हित के लिए किया जाता है, और आधा संपत्ति वो मृतक के परिजनों को मिलता है। तो हमारे देश में ऐसा कानून नहीं है, यहाँ कोई मर गया तो सारा संपत्ति परिवार को मिल जाता है, पब्लिक को नहीं मिलता है। तो ऐसा कुछ कानून यहाँ भी आना चाहिए। PM कुछ कह रहे हैं और सैम पिट्रोडा की तरफ से जो बात आई है उस पर भी बवाल होता है। क्या मुद्दों से चुनाव भटक रहा है?
नहीं नहीं, देखिए, ये तो विचारणीय विषय है कि संपत्ति जब किसी के नाम से क्रमांकित संपत्ति है, चाहे बैंक बैलेंस है, अकाउंट है, चाहे भूमि है, अचल अचल संपत्ति है, तो इस पर अभी ये प्रारंभिक बातचीत है। अब देश का क्या मूड है, जनता का क्या सोच है, हमारा देश का कानून में भी ऐसा कुछ नहीं है। ये प्रारंभिक बातें और हमारा देश अभी इस पर उस ढंग से किसी तरह का बात और कोई तैयारी नहीं है। आगे इस पर जब चर्चा होगी तो उस समय हम लोग बात करेंगे। लेकिन हम ये कहना चाहेंगे कि इस देश में देश के हर नागरिकों का उतना ही अधिकार है जितना देश के संपत्ति में या देश के संसाधन में एक प्रधानमंत्री का अधिकार है, उतना ही एक आम आदमी का है। और हमारा संविधान भी यही कहता है, हम लोग भी यही मानते हैं।
जो कह रहे हैं PM मोदी की कांग्रेस आएगी तो घुसपैठियों और मुस्लिमों के बीच संपत्ति बांट देगी, इस बयान को आप कैसे देखते हैं?
देखिए, ये ये बयान आया है, इसको हम अभी सुने नहीं हैं। हम जब सुनेंगे तो फिर इस पर ये करेंगे, क्योंकि हम चुनाव क्षेत्र में हैं तो अभी जनसंपर्क और बाकी तैयारी में है, तो उस दृष्टिकोण से कोई बात आई नहीं है। अचानक आप ये बात रख रहे हैं तो इस पर हम लोग फिर बात करेंगे कभी।
नीतीश जी NDA में वापस आ गए हैं, कहा जाता है कि विकास का काफ़ी काम किए हैं, तो उसका लाभ भी मिलने वाला है आपको लग रहा है चुनाव में?
नीतीश जी बिहार के सर्वमान्य नेता हैं। जब वो इंडिया गठबंधन बनाए तो इंडिया गठबंधन का सर्वमान्य नेता थे। इंडिया गठबंधन का कोई पार्टी उनका विरोध कर रहा था क्या? सब उनके नेतृत्व में एक हुए। लेकिन जब उन लोग सम्मान नहीं दिए, माननीय मोदी, नरेंद्र मोदी जी दिए तो उनके साथ हैं। और पहले से भी हम लोग आदरणीय मोदी जी के साथ थे। तो नीतीश जी बिहार में एक ऐसे नेता हैं कि कोई पार्टी कुछ बोले, लेकिन नीतीश जी की छवि, कार्य और उनका कार्य क्षमता इतना बड़ा कि उसके सामने कोई टिकता नहीं और जनता हर समय नीतीश जी के प्रति ही ये विश्वास रखते हैं कि नीतीश जी बिहार का विकास कर सकते हैं, बिहार को आगे ले जा सकते हैं।
आखिरी सवाल, दूसरे चरण में 26 अप्रैल को कटिहार, पूर्णिया और उसके बाद किशनगंज में वोटिंग होनी है। तीनों सीट पर JDU लड़ रही है NDA से। भागलपुर, बांका में भी वोटिंग आप ही लोग लड़ रहे हैं, तो पांच सीट पर दूसरे चरण में क्या स्थिति जदयू की लग रही है?
इस बार JDU का एक सीट बढ़ेगा। पिछले बार हम लोग के पास चार सीट था, बांका, भागलपुर, कटिहार और पूर्णिया। और इस बार आपको हम बता रहे हैं कि इस बार किशनगंज भी जीतेंगे और चार में एक पाँच होगा। बिहार में चालीस में जो पहला सरप्लस, उनचालीस में जो चालीस होगा, ये दूसरे चरण में होगा और हम लोग किशनगंज भी जीतेंगे।
तो सभी चालीस जीतने का लक्ष्य ये थे तमाम मसलों पर बातचीत करते हुए दुलाल चंद गोस्वामी।
जीतने का लक्ष्य है।
कैमरा पर्सन पंकज के साथ शशांक कुमार, ABP न्यूज़, कटिहार।